नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों, जो एक्सपेक्टेशन थी वो पूरी तरीके से यहाँ पे फ्लॉप होते हुए देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे एक नहीं दो बड़े शौक देखिएगा lic के आईपीओ के लिए लग रहे हैं। तो जो भी पर्टिकुलर एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही थी उसके देखिएगा जो परिणाम आए हैं उससे एकदम जस्ट अलग आए, जस्ट अपोजिट आए हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि एक्सपेक्टेशन इन्वेस्टर को यहाँ पे ज़्यादा है, क्योंकि आप इतने बड़े आईपीओ हो, आप इतनी बड़ी कंपनी हो, तो आपसे एक्सपेक्टेशन मार्केट ज़्यादा की करेगा, ना कि कम करेगा। और हाल फिलहाल में अगर आपने देखा होगा कि जब जब किसी कंपनी के रिजल्ट आ रहे हैं तो रिजल्ट बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, डबल डिजिट ग्रोथ कर रहे हैं, सब कुछ है, बट स्टिल अगर वो एस्टिमेट के अकॉर्डिंग नहीं होते हैं, मार्केट की एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं होते हैं, तो अगले दिन आपको गिरावट देखने को मिलती है। तो सेम यहाँ पे lic में देखने को मिल रहा है। lic ने यहाँ पे देखिएगा Q4 के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं। Q4 के रिजल्ट क्या है, डिक्लेयर कर दिए हैं। और अगर आप वहां से देखेंगे तो 17% की गिरावट देखने को मिल रही है। आप, आप समझ लो कि यहां पे एक्सपेक्टेशन ये हो रही थी कि यहां से सिनेरियो चेंज होगा, यहां से और अच्छा बेटरमेंट देखने को मिलेगा और बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो यहां पे एक बहुत ही बड़ा देखिएगा एक्सपेक्टेशन पे ड्रॉबैक आया है, सेटबैक आया है कि 17% जो प्रॉफिट हैं वो ड्रॉप हुए हैं, टैंक हुए हैं। आप जैसा कि देख सकते हो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो state run insurance giant LIC की हम लोग बात कर रहे हैं, उनके रिजल्ट आ जाने थे। इतने दिनों से देखिएगा आपको समझाया भी जा रहा था कि रिजल्ट पे मेन फोकस रहेगा कि रिजल्ट अच्छे आ गए, इवेंट अच्छा हो गया, तो ये आईपीओ आपका देखिएगा प्राइस बैंड को भी क्रॉस कर सकता है, प्राइस बैंड को भी क्रॉस कर सकता है। लेकिन अब जब रिजल्ट आए हैं तो आप देख ही सकते हो कि रिजल्ट में आपको गिरावट देखने को मिल रही है, वो भी 17% की। दूसरी बात, ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की नहीं है, ये ईयर ऑन ईयर बेसिस की, यानी कि पूरे ईयर में जहां पे हर कंपनियां ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिटेबल हो जाती हैं, ग्रोथ रेट अच्छा हो जाता है, प्रॉफिट इंक्रीमेंट देखने को मिलता है, वहां पे lic में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखिएगा 17% के प्रॉफिट में नेटफॉल देखने को मिला है। और जो 2917 करोड़ के देखिएगा प्रॉफिट थे पिछले साल इसी पर्टिकुलर देखिएगा पीरियड में, तो आप देख सकते हैं वो 2400 करोड़ नौ देखिएगा 2409 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। तो आप समझ सकते हो कि एक्सपेक्टेशन इतनी ज्यादा, एक्सपेक्टेशन देखिएगा कहते हैं ना कि एक लिमिटेशन से ज्यादा थी, और उसके बाद ये रिजल्ट थोड़े से देखिएगा अच्छे नहीं लग रहे हैं। फिर अब बात करते हैं दूसरी चीज जो कि गवर्नमेंट के हाथ में थी, जो कि आपको पता है कंपनी के हाथ में रहती है, कि आपको भी ये पता है कि जितना ज्यादा डिविडेंड देंगे, जितना अच्छा डिविडेंड देंगे उतना बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो डिविडेंड की एक्सपेक्टेशन भी देखिएगा करी जा रही थी कि पच्चीस तीस रुपए का और भी ज़्यादा कोई डिविडेंड मिल जाए तो वेल एंड गुड है, बट यहाँ पे डिविडेंड के पॉइंट ऑफ व्यू में भी चेंजेस देखने को मिले हैं। एक तो देखिएगा प्रॉफिट टैंक हुए हैं, उसके बाद अगर आप देखेंगे जो डिक्लेयर करा है डिविडेंड, यानी कि जो डिविडेंड को लेकर काफी ज्यादा, आ, वो था एक्सपेक्टेशन था, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो वो डिविडेंड कितने रुपए का है वो आप देख लीजिए। तो डिविडेंड अनाउंस हुआ है केवल डेढ़ रुपए के आसपास। तो आप देख सकते हैं डेढ़ रुपए यानी कि ना के बराबर, यानी कि स्टॉक में कोई असर ही नहीं पड़ेगा। क्योंकि डिविडेंड अगर बड़ा होता स्टॉक के, देखिएगा मतलब कहते नहीं है स्टॉक की मार्केट वैल्यू का कम से कम तीन परसेंट या उससे ज्यादा होता डिविडेंड यील्ड, तो आपको पता है कि कंपनी के शेयर होल्डर्स को ये लगता कि लाइक हाँ हम कंपनी में सरवाइव कर सकते हैं फॉर द लॉन्गर टर्म. तो आप देख रहे हैं यहाँ पे डेढ़ रुपए का डिविडेंड देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखेंगे the company net premium income during the quarter rose eighteen percent, यहाँ पे जो प्रीमियम इनकम है वो बढ़ी है, बट स्टिल प्रॉफिट यहाँ पे थोड़े से कम होते हुए देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखेंगे अर्लियर ड्यूरिंग द डे, यहाँ पे आज आपको तेजी भी देखने को मिली थी और एक्सपेक्टेशन की जा रही थी कि बेटरमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन आज जो रिजल्ट आया है उससे देखिएगा कल मार्केट में आपको उसका रिएक्शन देखने को मिलेगा। और अभी तो स्टॉक आज दो परसेंट डेढ़ परसेंट के ऊपर आज देखने को मिल रहा था, ट्रेड हो रहा था, काफी अच्छा देखिएगा कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा था, लेकिन कल इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा रिजल्ट का। तो ये तो बात हो गई देखिएगा रिजल्ट की। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक नई योजना भी यहाँ पे शुरू करी है, lic बीमा रत्न लाइफ इंश्योरेंस प्लान देखिएगा यहाँ पर शुरू करा है, एक नया प्रोडक्ट शुरू करा है। इसमें अगर आप देखेंगे तो सेविंग से रिलेटेड है और प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। तो ये माना जा रहा है कि आगे चल के ये पर्टिकुलर पॉलिसी जो है वो आगे चल के देखिएगा बेटर परफॉर्मेंस दे सकती है। ये लॉन्च करी गई है 27 मई 2022 को, क्योंकि आपको पता है lic के डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स होते हैं। अब आपको पता है हर प्रोडक्ट की अपनी क्वालिटी होती है, अपना एक देखिएगा व्यू होता है। अगर इस पर्टिकुलर देखिएगा प्रोडक्ट से आगे चल के अच्छी सेल आती है, अच्छी तरीके से ये प्रोडक्ट बिकता है lic का, तो वो उनके आगे के क्वार्टर के रिजल्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। क्योंकि यहाँ पे ना केवल पॉलिसी होल्डर इन्वेस्टेड है बल्कि शेयर होल्डर, रिटेल इन्वेस्टर सभी लोग यहाँ पे इन्वेस्टेड हैं। तो वो चाह रहे हैं कि lic और बेटर परफॉर्मेंस करे। पहले तो कल रिएक्शन देखते हैं किस तरीके का रिएक्शन आएगा, किस तरीके की एक्सपेक्टेशन की थी मार्केट ने, किस तरीके का रिएक्शन देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद आगे फर्दर हम लोग डिसाइड करेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.